मूलांक के अनुसार स्वभाव और रोग चमतकारी उपाए असरदार उपाए कुछ ऐसे उपाए जिने अपना कर आप जल से जल धनवान बन सकते हैं तो दोस्तों अगर आपने चमतकारी टोटके चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे तता हमारे इस वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले दोस्तों व्यक्ति का सुभाव कैसा होगा ये उसके मूलांक पर निधर करता है तो दोस्तों आईए जानते हैं अंकों से जुड़ा हुआ सुभाव और व्यक्ति को लगने वाले रोग अंक एक दोस्तों अगर आपका जन्म एक, दस, उन्नीस या अठाईस तारीक को हुआ है तो आपका मूलांक एक है ऐसे लोगों को राजा महराजा की प्रवर्ती का माना जाता है ये लोग जल्दी उत्तेजित होकर गुसे में आ जाते हैं और इन लोगों के लक्ष बड़े होते हैं इसलिए ये लोग छोटे-छोटे कामों में रुची नहीं लेते एक मूलांक के लोगों को पित के घटने और बढ़ने से संबंधित समस्या को जेलना पड़ता है इन लोगों को दिल की बिमारी, दाद के रोग, सिरदर्द, नेत्र रोग होने की संभावना रहती है अंक दो तो दोस्तों अगर आपका जन्म किसी भी महीने की दो तारिक, ग्यारा, वीस या उन्तिस तारिक को हुआ है तो आपका मूलांक है दो इन लोगों का हृदय बहुत कोमल होता है और ये बहुत ही संबेदन शील और सौमे लोग होते है ऐसे लोग ख्याली पुलाव पकाते हैं और दिन में सपने देखते हैं इनका स्वभाव बहुत ही चंचल होता है और ये लोग स्थिर नहीं रहते अर्थात इनका मन एक जगे नहीं रहता इन लोगों को गैस के रोग, आतों में सूजन, मान से कमजोरी, फेपडों में रोग होने की समस्या होती है अंक तीन दोस्तों ये वो व्यक्ती है जिनका जन्म माह की तीन, बारा, एकीस या तीस तिथी को हुआ है तो इनका मुलांक तीन है, ऐसे लोग बुद्धिमान हैं और ज्यानी होते हैं साथ ही ये किसी के लिए अपने मन में कोई बोज नहीं रखते बल्कि जो मन में आता है उसे बिना किसी तरह बदले स्पष्ट रूप से बोल देते हैं ऐसे लोगों को कला के प्रती अधिक प्रेम होता है इनको नर्वस सिस्टम से सम्मंधित रोग होने की आशंका रहती है पीट वपैरों में दर्द, चर्म रोग, गैस, हड़ियों में दर्द, गले का रोग और लकवा होने की संभावना तीन मूलांक के लोगों को रहती है अंक 4 दोस्तों, चार मूलांक वाले लोगों की जन्म तिथी 4, 13, 22, 31 होती है इस तिथी पर जन्म लेने वाले लोगों को बहुत ही परिश्रमी माना जाता है साथ ही इनको अनुसाशन प्रिय होता है ये अपने आपको व्यस्त रखते हैं और कभी शान्त नहीं बैठते इन लोगों को सांस की बिमारी होती है दिल का रोग, बलड प्रेशर, पैरों में चोट, नीन की समस्या, आखों की समस्या, सिर दर्द, पीठ का दर्द जैसे रोगों की बिमारी हो सकती है मुलांक चार के ल जन्में लोगों में सादगी होती है, इनका स्वभाव साफ होता है, साथ ही इनकी प्रवर्ती बहुत ही भोली भाली होती है, ये लोग एकता में विश्वास रखते हैं और हमेशा मिल जुलकर कारे करते हैं इस मुलांक में जन्में लोगों को पेट से सम्बंधित बिमारिय मानसिक तनाव, सिर्दर्द, जुकाम, कमजोर नजर, हाथ और कंधे में दर्द, जैसे रोगों का सामना करना पड़ता है अंक छे, वे व्यक्ति जिनका जन्म 6, 15, 24 दिनांक को हुआ है, वे लोग बहुत चतुर होते हैं क्योंकि ये अपने कारियों को दूसरों से करवाना बहुत अच्छी तरह से जानते हैं, साथ ही इनके लिए छल और बल का प्रयोग करना भी कोई मुश्किल कारिय नहीं होता इन लोगों को सौंदर के प्रती अधिक रुची होती है, ये लोग गले, गुर्दे, छाती, हिर्दय रोग और गुप्त रोगों, पत्री, फेपणों के रोगों से पीडित होते हैं अंक साथ, साथ मुलांक वाले लोगों की जन्मतिती साथ, सोला, पच्चीस होती है इन तारीक को जन्मे लोगों का सौभाव बहुत ही मिलनसार होता है, और ये लोग बहुत अच्छे विचार वाले होते हैं, किन्तु फिर भी इन्हें अपने जीवन में दूसरे लोगों से धोखे का सामना करना पड़ता है इन लोगों को बध़जमी, पेट के रोग, आखों के नीचे काले धबे, सिर्दर्ध, खून की खराबी, फेपड़े के रोग, चर्म रोग और यादाश में कमी जैसी बिमारियों की संभावना होती है अंक आर्ट दोस्तों वेव्यक्ति जिनका मूलांक आर्ट है, जिनकी जन्मतिती आर्ट, सत्रा, छबीस होती है, इन लोगों की प्रवर्ती गुप्त होती है ये जो भी कारे करते हैं उसके बारे में किसी को नहीं बताते और इन्हें समझना आसान नहीं होता ये लोग गलत तरीके से धन कमाते हैं लेकिन इनके पास ये धन जादा दिनों तक नहीं टिकता इन्हें लीवर के रोग, वात रोग, मुत्र रोग हो सकते हैं साथ ही इन्हें डिप्रेशन होने की भी संभावना हो सकती है अंक 9 अंक 9 होता है जिन लोगों का जन्म 9, 18, 27 तारिक को हुआ हो। उन लोगों का मुलांक होता है 9। इन लोगों का दृष्टी कोण समाज के प्रती बहुत जादा होता है। और ऐसे लोग समाज के कल्यान के प्रती हमेशा अपनी भागितारी के लिए तैयार रहते हैं। ये दिखाई दे जाती है। मुलांक 9 वाले लोग पेट के रोग, आग से जलने, बुखार, दात का रोग, बवासीर, रक्त विकार, चर्म रोग जैसी समस्याओं से पीडित हो सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा वीडियो जिसमें हमने आपको बताया कि व्यक्ति का स्वभा उसके मुलांक पर किस प्रकार निर्भर है। तथा व्यक्ति को अगर कोई रोग होने की संभावना है तो वो उसके मुलांक से किस प्रकार जुड़ी हुई है। हम उमीद करते हैं कि आपको हमारा ये वीडियो आवश्य पसंद आया होगा। दोस्तों इस वीडियो को लाइ या कमेंट है तो हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप लिख सकते हैं। देखते रहिए चमतकारी तोटके।